एक शहर में हीरा नाम का लड़का एक मिठाई की दुकान पर काम करता था दुकान का मालिक संजे हीरा पर बहुत विश्वास करता था और उसने दुकान का सारा काम हीरा को सौंप रखा था संजे का हीरा के साथ लगाव देखकर उस दुकान पर काम करने वाले अन्य लड़का अजीत अभूद इर्शा रखता अजीत हीरा को संजे की नजर में गिराने का कोई ना कोई बहाना ढूबता रहता एक दिन संजे दुकान के लिए 5 किलो घी का डबबा लेके आता है दुकान का सारा सावान और पैसों का रख रखाव हीरा की देख रेक में रहता था अजीत मौका पाकर वो 5 किलो घी का डबब चुरा लेता है जिस दिन अजीद वो डिब्बा चुरा कर जाता है, उसके अगले दिन से ही हीरा बुखार के कारण दुकान नहीं आपाता अरे अजीद, तुमने वो घी का डिब्बा देखा है, जो मैं अभी कुछ दिनों पहले ही लाया था अजीद तो इसी मौके की तलाश में था जी मालिक, वो तो हीरा अपने साथ ले गया, जिस दिन से वो डिब्बा लेकर गया है, उसी दिन से वो छुटी पर है लेकिन हीरा उस डिब्बे का क्या करेगा, दुकान का सारा सामान तो उसी की देखरेक में रहता है मालिक वो तो खुद को दुकान का मालिक समझता है और जब उसका दिल करता है वो दुकान का सामान घर ले जाता है यहां तक की पैसे भी ले जाता है संजे अजीत की बातों में आ जाता है और जब हीरा बुखार से ठीक होकर वापस काम पर आता है तो संजे उसे बहुत भला बुरा कहकर दुकान से निकाल देता है हीरा को कुछ समझ नहीं आदा कि आखिर क्या बात थी और किस वज़े से उसके मालिक ने उसे नौकरी से निकाल दिया हीरा बहुत दुखी मन से एक मंदिर में जाकर बैठ जाता है हीरा मालिक की बाते याद कर बहुत रोता है उसे मंदिर के एक कोने में एक साधु बैठे होते हैं जो हीरा को रोते हुए देख रहे थे साधु हीरा के पास जाते है क्या बात है वेटा, तुम कुछ परिशान लग रहे हो मुझे बताओ, शायद मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूँ हीरा को साधु की मधरबानी सुनकर बहुत शांती मिltी है और वो साधु को सारी बात बताता है साधु को हीरा पर बहुत टयाती है ये लो बेटा, इसमें देशी घी है तुम इसे ले जा और इससे अपना खुद का मिठाई का काम शुरू करो बहुत जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा और सच्चाई सब कर सामने आ जाएगा इन सब में ये घी तुमारी सहायता करेगा लेकिन बाबा इतना सा घी ये सब कैसे करेगा? बेटा ये जो घी में तुम्हें दे रहा हूँ ये कोई मामुली घी नहीं है ये जादूई घी है तुम्हें सिर्फ इसे एक चम्मच में लेना है और उस मिठाई का नाम बोलना है जो तुम इस घी से बनाना चाहते हो पिर तुम जादू देखना कैसे उस मिठाई से भरा था अपने आप तुम्हारे सामने आ जाता है हीरा को साधू के बाद पर विश्वास नहीं होता लेकिन वो साधू का मान रखने के लिए वो घी का डबा लेकर घर आ जाता है उस साधू ने जो कहा क्या वो सच है? क्या सच में ये घी जादू है? देखता हूँ गुलाब जामून इतना कहते ही हीरा देखता है उस छोटे से घी के चमत से एक बड़ा सा थाल निकल रहा है जो गुलाब जामून से भरा है हीरा की खुशिका तो ठिकाना ही नहीं रहता बर्फी इतना कहते ही चमत से बर्फी से भरा एक थाल निकलाता है हीरा मिठाई चक कर देखता है और मंत्र मुक्त हो जाता है क्योंकि उसने कभी भी ऐसी मिठाई नहीं खाई थी हीरा शहर के बाजार में रहडी लगा कर मिठाई बेचने का कारिय शुरू कर देता है वो प्रती दिन सुबह उठकर जादवी घी को चमच में लेकर कभी गुलाव जामुन तो कभी बर्फी कभी रजगुला तो कभी जलेवी मिठाईया बनवाता और उन्हें बाजार में जाकर बेचता हीरा की मिठाई बाजार में खुब बिगती उसकी मिठाई की महक पूरे बाजार में फैल जाती है और लोग उसे खूब सारी मिठाईया खरिते हैं धीरे धीरे हीरा का काम खूब चलने लगा जिससे उसे अच्छी कमाई होती जल्दी हीरा ने पैसे चोड़कर एक दुकान खरित ली वो दुकान उस दुकान के बगल में ही थी जहां वो नौकरी करता था हीरा वो जादवी देशी खी अपनी दुकान में ही चिपा कर रख देता है प्रती दिन हीरा सुभा दुकान आखर उस जादवी देशी खी को चमच में लेकर विभर्न प्रकार की मिठाईयां बनवाता और फिर उन मिठाईयों को दुकान में बेचने के लिए लगा देता मिठाई की खुश्पू पूरे बाजार में भर चाती और दोग मिठाई खरीदने उसके दुकान पर लपक जाते हीरा की दुकान के कारण संजे की दुकान में ग्रहकों की कमें होने लगी जहां हीरा की दुकान ग्रहकों से भरी रहती वह संजे की दुकान पर इका दुका ही कोई ग्रहकाता इस बात से संजे को हीरा से बहुत ही इर्शा होने लगी हीरा की दुकान पर अब सिर्फ मिठाई ही नहीं, बलके विभिन्य वेंजन जैसे समूसे, कचोडी, पकोड़े आदी भी मिलते एक दिन अजित हीरा को घी की साहता से मिठाई बनबाते देख लेता है और वो ये बाद जाकर संजे को बताता है माली, माली, मुझे पता चल गया, मुझे पता चल गया अरे-अरे, सांस तो ले ले, क्या पता चल गया तुझे, जो इतनी तेजी से भागता हुआ रहा है मालिक मुझे पता चल गया कि आखिर उस हीरे के पास ऐसा क्या जादू आ गया जो उसकी दुकान पर हमेशा ग्राहकों की भीड रहती है और हमारी दुकान खाली पड़ी रहती है अजीत संजे को सारी बात बताता है अच्छा तो ये बात है अब तो वो घी में लेकर ही रहूंगा संजे अजीत के साथ मिलकर उस घी को चुराने की तरकीव निकालता है और मौका पाकर वो घी का डिबबा हीरे की दुकान से चुराकर अपनी दुकान पर ले आता है जलेबी संजे की इतने कहते ही वो चलेबी से भरा दुकान जिसकी महक पूरी दुकान और दुकान के आसपास फैल जाती है संजे इस प्रकार घी के साहता से गुलाव जामुन, बर्फी, पेड़ा, समूसे, कचोडी, आदी चीजे भी बनवाता है संजे की दुकान इन सब चीजों के महक से भर जाती है और आसपास भी इन चीजों की खुश्बू फैल जाती है संजे की दुकान पर भी ग्राकों के भीट लगने लगती है और लोग उससे मिठाई, समूसा, कचोडी, आदी चीजे लेके जाने लगे अब संजेक को, हीरा को नीचे दिखाने का मौका मिल गया लेकिन उसकी चूरी की ये दुकान ज्यादा देर न चली अब भाईशा, ये ले जाये आपकी जले भी आप ही खाईए ये नमकीन जले भी, चत्नी के शार मुझे तो मेरे पैशे वापस जाहिए ये लो भाई, तुमारा समोसा और मेरे पैशे वापस करो क्या कभी समोसा नहीं खाया तुमने समोसे में नमक की जगा चीनी भर्दी गई है अरे चीनी वाला समोसा, नमक वाली जले भी ये आप लोग क्या कह रहे हैं अरे भाई, अगर तुमें हमारी बात पर विश्वास ना हो रही है तो खुद ही चक्कर देख लो संजे जैसे ही जलेबी और समोसा चकता है वो वैसे ही निकलते हैं जैसे ग्रहक बता रहे थे नमक वाली जलेबी और चीनी वाला समोसा धीरे धीरे और भी ग्रहक जो संजे के सामान लेकर गए थे उसे सामान वापस देकर पैसे लेने आ जाते हैं संजे को अपनी गल्टी पर बहुत पच्टावा होता है वो घी का डिपा लेकर तुरंती हीरा के पास वापस जाता है और उसे अपने क्रिया की माफी मांगता है इधर अजित को भी हीरा की नेक तिली देखकर अपने बरताव के लिए पच्छतावा होता है वो हीरा और संजे को सारी असलित बता देता है कि कैसे उसने घी का डबा चुड़ा कर हीरा पर इल्जाम लगा दिया था उन लोगों के पच्टावा के आंसु देखकर हीरा उन्हें माफ कर देता है अब हीरा अपने जादूई देशी घी से बनी कुछ मिठाई या संजे की दुकान पर भी बेचने लगता है जिससे संजे की दुकान पर भी ग्राहक आने लगते हैं और दोनों की दुकान अच्छी चलने लगती हैं अच्छी दोनों दुकानों की देखभाल का काम किया करने लगता है रासपुर गाउ में गिर्धारे नाम का एक किसान अपनी पत्नी और बेटी के साथ रहता था उसके माता पिता भुड़े हो गये थे उनके पास जो थोड़ी बहुत जमिन थी उस पर पानी की कमी के कारण कोई फसल ठिक से नहीं होती इस बार उसने अपने खेट में सिमला मिर्च की फसल लगाई थी जब भी सबची मंडी में जाता तो देखता सिमला मिर्च बहुत महेंगे बिक्ती थी उसने सोचा अपके बार सिमला मिर्च लगाकर उसको बेच कर खुब पेशा कमाऊंगा वे लोग कौन से बेलो को रहट में जोद कर पाने निकाल कर सिंचाई करते थे एक तो इस साल बरसात नहीं हुई और कुएं का पानी बिलकुर निचे चला गया जिनके पास पेशे थे वे लोग तो वाटर पॉम्प लगाकर अपने खेतों की सिंचाई कर लेते थे पर उसका तो वेसे ही हाथ तंग रहता था पूरी फसल सूख रही थी गिरधारी के पास ना ही पैसा था और ना ही इतनी गुंजाईस थी कि कहीं से कर्च मिल जाए लोड़ी भी नहीं है जो कुछ था मुकदमे की भेट चड़ गया अपनी मा से पूछ लो शायद कुछ पैसे रखे हो मैंने तो थोड़ी सी रकम बचा कर रखी थी सब बहु के जापे में ही खर्च हो गई गिर्धारी निरास होकर बरा मद्य में चुपचप जाकर बेट कया बेट कर सोचने लगा कि क्या उपाय करें वहीं बेट कर अपने नसीब को कोस रहा था कि अचानक एक बुढ़ी औरत लाठी टेकती हुई आई और बोली बेटा कुछ खाने को देदो हो सके तो तन ढखने के लिए एक धोती भी देदो भगवान तुम्हारी सारे मुसीबत दूर करेगा इस गाओ में लोग बहुत कंजू से सुभा से ही घूम रही हूँ किसी से एक अन्न करदाना भी मुझ अभागी के लिए ना जोटा ये कहे कर बुढ़िया की आँखों से आसू गिरने लगे गिर्धारी अपने मुसीबत में उल्चा हुआ बेठा था उसने कहा अच्छा तुम यहीं बैठो मैं अभी घर में जाकर देखता हूँ तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आता हूँ सुनो कुछ खाने को है हाँ तुम्हारे लिए खाना रखा है वो चार रोटी और दाल एक ठाली में निकालकर बुढ़िया के लिए ले आया बुढ़िया ने जड़ से अपने टीन की ठाली निकालकर दाल रोटी ले ली और एसे खाने लगी जैसे कई दिनों की भुकी हो गिर्धारी उसकी तरब देखकर मुस्करा दिया वो अपनी पतने के पास गया और बोला कोई पुरानी धोती है तो दे दो बहुत गरीब है वो बुढ़िया कौन बुढ़िया किसके बाद करे हो अरे वही जिसके लिए खाना ले गया तुम अपना खाना उस बुढ़िया को दे आए तो तुम क्या खाओगे अब तो चुली की आग भी ठंडी हो गई है अरे कुछ भी खालूंगा देखो कोई धोती हो तो दे दो वो चुपचाप गई और एक हरी किनारे वाली धोती लाकर दे दी वो भी उसके पीछे पीछे देखने आएगी किसकी इतिनी आभागत हो रही है जब उसने बुढ़िया को देखा तो अपनी पती से बोली तुमने बढ़ा नेकाम किया वो बुढ़िया खा पीकर धोती लेकर चली गई थोड़ी देर बाद जब वो खेत पर पहुंचा तो अपनी कोई के पास वाटर पॉम की घर घराहट की आवास से चोक गया वो जल्दी जल्दी उसके पास गया तब ही उसमें से पानी निकलने लगा और खेतों में बनी नालियों में पानी रेंगने लगा मारे खुसी के उसकी आँखों से आंसों बहने लगे उसने वाटर पॉम के पानी से अपने मूँ पर छिटा मारा फिर क्यारियां भरने के लिए नाली काटने लगा जैसे जैसे पानी खेतों के कारियों में भर रहा था खेत लहा लहा उठा पर उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये पॉम्प किसने लगाया जब वाटर पॉम्प के नस्दीक पहुंचा तो वाटर पॉम्प से अबाज आई गिर्धारी तुमने खुद भूके रहे कर मुझ जैसे भिकारीन को खाना खिलाया और तन ढखने को धोती दी तुम जैसे लोग कभी भी मुश्किल में नहीं रह सकते मैं चानती थी कि तुम बहुत परिशानी में हो ये पॉम्प तुम्हारी ही है अब जहां चाहें वहां ये पॉम्प लगाकर सिंचाए कर सकते हो परन्तु तुम कान हो? मैं परी लोक से आई हुई परी हूँ आज धर्टी पर इंसानों की दुनिया देखने के लिए आई थी परन्तु वहां तो तुम्हारी सिवा कोई इंसान मिला ही नहीं क्या इस धर्टी पर सारे इंसान एसे ही निर्दई होते हैं? इतनी स्वार्थी लोग रहते हैं इसका मुझे अंदाजा ही नहीं था गिर्धारी चुपचाप खड़ा उसके बातों को बड़े ध्यान से सुन रहा था धोड़ी ही देर में वो घर आ गया खाना खाकर जब बरा मदे में बेठा तो लाल हरे और पिले सिमला मिर्च के बड़े बड़े टोकरी अपने दर्वाजे पर खड़े देकर वो आचमबित हो गया उसने एक टोर्च ली और अपने खेत की तरब भागा वहाँ जाकर देखा कि उसकी मिर्च तो जोकी त्योक खड़ी लहरा रही है वो वाटर पॉम के पास जाकर बोला मेरे घर पर किसकी शिमला मिर्च रखी है उसको पेचकर अपने जरुरते पुरी करो अपसे तुम्हें कभी कोई कमी नहीं होगी तुम बहुत दयालू और कर्मट इंसान हो इस बारे में किसी से कुछ ना कहना जब समय आएगा तो मैं खुद ही बताने को कहूँगा गिर्धारी घर गया दूसरी सुभा जब वो उठा तो सिम्ला मिर्स के बड़े बड़े टोकरे बेल गाड़े में लेकर बजार गया जहां उसको सिम्ला मिर्स के बहुत अच्छे दाम मिले उसने घर भर के लिए कपड़े और समान खरीदा जब घर आकर सब को दिया तो सभी लोग उसको देखते रहे गये सुभा जब वो खेत पर गया तो उसने देखा कि उसके कुए के पास ही कुंदन चोहान बेहोस की अबस्था में पड़ा था उसने उसके मुँपर पानी की छींटे मारे तब वो उठा और तेजी से भागा पकड़ उसको वो तुम्हारा पाम चुराने आया था इसलिए उसको करन लग गया गिर्धारी मुस्कुराया और बोला तुम हो ना मुझे चिंता ही नहीं है गिर्धारी ने सोचा आज ही मिस्ट्री बुलाकर सीमेन में पाम के लिए एक छोटी से कोठरी बनवा देता और उसमें ताला लगा देता तो कोई चोरी नहीं कर पाता तब ही उसने देखा कि उसके खेत में कोई जानवर घुस आये थे वो हर्र हाँ हाँ करता हुआ जानवरों के पीछे दोड़ा लौट कर आया तो कोठरी तैयार थी एक चमकडार ताला चाबी दर्वाजे में लटक रहा था अरे वाह ये तो जादू ही हुआ जा रहा है अब लगता है हमारे दिन बदल गए जब वो घर आया तो बहुत खुस था उसने सोचा किसी से कही भी तो नहीं सकता ठीक है जब समय आयेगा तो देखा जाएगा जादू ही वाटर पॉप ने उसके अंधिकार भरे जिवन में रोसनी ला दी थी